ब्राट तो यू बाइ टेक्नो स्पार्क 20 सीरीज स्मार्टफोन्स पर आपति दर्श करवाने लगे। जो इस भाशा का इस्तिमाल फयाज ने किया थाउ से देख कर लोगों का घुस्सा भड़क गया। मामला फुल इस अधिकारी तो पहुचा। अब फयाज को माफिया मुकतार का गुडगान करना और विवादे टिपड़ी करना भारी पड़ पहले स्टेटस में लिखा था जिंदा रहेगा वो तो दिलों के आवाम में हिम्मत नहीं थी सामने आकर लड़े कोई धोके से मारा शेर को पिंजरे में डाल कर। अपने दूसरे स्टेटस में पुलिस कर्मी फयाज ने काफी जादा विवादे टिपड़ी अपने स्टेटस की है माना जा रहा है कि जल्दी कॉंस्टिबल फयास को सस्पेंट कर दिया जाएगा इस पूरे मामले पर पुलिस की तरफ से क्या कुछ जानकाली दी गई चले सुनवाते आपको सोशल मीडिया के माधियम से थाना बीकेटी में तैनात कॉंस्टेबल फयास कान द्वारा अपने निजी वाटसब मोबाइल पर मुकतार अंसारी के समर्तन में स्टैटस लगाने के मामला सामने आया है प्रस्तोत मामले के उपर एसचो बीकेटी द्वारा बेजा गया आख्या से स्पष्ट हो रहा है कॉंस्टेबल फयास खान द्वारा उत्तरप्रदीश पुलीस सोचल मीडिया पॉलिसी एवं पुलीस अधिगारी दंट एवं अपिल नियमावली 1991 का नियमों का उनलखन किया है इनके सस्पंशन हेटू परमिशन के लिए चुनाव आयोग को लेटर बेजा गया है चुनाव आयोग द्वारा परमिशन देने पर प्रस्तूत आरक्षी को निलंबत किया जाएगा लखनाव से आशेश्र वास्तव की रिपोर्ट यूपी तब